अस्सलाम वालेकुम to everyone students, welcome to Shah Group Educational Channel. This is Sir Atiq Ahmed, your computer course instructor. So student, class matric computer पे मेरी आपसे बात चल रही है और क्लास मैट्रिक COMPUTER में बेटा आज की क्लास में हम CHAPTER नंबर 6 स्टार्ट कर रहे हैं स्टूडेंट्स, जिसका नाम हमारे पास है digital logic and design. Digital logic design students एक इंतहाई इंपॉर्टेंट CHAPTER है जिसमें हम ये समझेंगे कि हमारे पास जो सर्किट्स होते हैं वो किस लॉजिक पे जो है वो काम कर रहे होते हैं, जितने डिजिटल डिवाइसेस हैं वो किस लॉजिक पे काम कर रही होती हैं। तो इन सारी चीजों को स्टूडेंट हम इंशाल्लाह इस CHAPTER नंबर 6 में पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले आज की क्लास का ओवरव्यू ले लेते हैं कि आज की क्लास में स्टूडेंट हम कौन सा टॉपिक जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो बच्चों आज की क्लास में जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले वो हमारे पास है data representation in computer and logic gates. तो दो टॉपिक्स पे बात होगी आज, एक DATA REPRESENTATION और एक LOGIC GATES पे बात होगी, ठीक है। और इसी के साथ साथ इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को भी डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टूडेंट, सबसे पहले हम अपना topic number 1 data representation in computer पे बात करते हैं। सो स्टूडेंट, DATA REPRESENTATION क्या होता है, नाम से ही पता लग रहा है कि COMPUTER में किस तरह की डेटा की फॉर्म जो है वो प्रोसेस की जाती है। तो देखें जरा क्या लिखा हुआ है, data representation refers to the form in which data is stored, processed and transmitted. देखो भाई, सबसे पहली चीज एक बात आपने याद रखनी है कि DATA REPRESENTATION जो है ना वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है। सर किसी भी फॉर्म का मतलब क्या, डेटा आपका वॉइस फॉर्म में भी हो सकता है, डेटा आपका पिक्टोरियल फॉर्म में भी हो सकता है, डेटा आपका टेक्स्ट फॉर्म में भी हो सकता है, एक्सेट्रा। तो डेटा की बहुत सारी फॉर्म हो सकती है, सही है। लेकिन वो डेटा कैसे स्टोर होता है, कैसे प्रोसेस होता है, कैसे ट्रांसमिटेड होता है, इस बारे में हम बात करने वाले हैं। डिजिटल डिवाइसेस जो होती हैं, डिजिटल डिवाइसेस यानी स्टूडेंट्स आपकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की बात हो रही है। तो जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है ना, जस्ट लाइक आपका स्मार्टफोन है, आपका आईपैड है या COMPUTER सिस्टम है, वो जितना भी है store data in digital formats, इन सब में आपके पास जो डेटा स्टोर किया जाता है वो डिजिटल फॉर्मेट्स पे किया जाता है, यानी 1010 की फॉर्म में किया जाता है। तो जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं उन सब में आपके पास यही फॉर्मेट जो है वो फॉलो किया जाता है। It can handle by electronic circuit. Digital format use करने का मकसद ये होता है कि ये आसानी से इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को हैंडल कर सकते हैं। भाई आपके पास जितनी भी डिवाइसेस है ना, इन सारी जो है वो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स पे बेस्ड कर रही होती हैं। हालांकि जितनी भी मैकेनिकल डिवाइसेस हैं उनको कंट्रोल करने के लिए, उनके सिग्नल्स को कंट्रोल करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक गेट्स, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की जरूरत पड़ती है, सही है। तो these circuit work on two logical binary state. ये जो सर्किट होता है ये दो लॉजिकल बाइनरी स्टेट पे काम कर रहा होता है, लो एंड हाई। लो का मतलब होता है जीरो और हाई का मतलब होता है 1।
ठीक है, ऑन ऑफ पे चल रहा होता है आपके पास ये। तो ये आपके पास DATA REPRESENTATION होती है COMPUTER में कि COMPUTER सिस्टम में जितना भी डेटा आपको स्टोर करना है ना वो सारा डिजिटल फॉर्मेट में होगा। और डिजिटल फॉर्मेट का होने का फायदा ये है कि इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो है इजिली क्या करता है, उसको हैंडल करते हैं। और जितने भी आपके पास डिजिटल सर्किट है स्टूडेंट, वो दो आपके पास लॉजिकल बाइनरी स्टेट पे काम कर रहे होते हैं, लो और हाई वोल्टेज पे, सही है। यानी लो का मतलब है जीरो और हाई का मतलब होता है बेसिकली वन, ठीक है। अब LOGIC GATES क्या होते हैं ये समझना चाहिए हमें। देखो LOGIC GATES basically are the basic building blocks of any digital system. कोई भी डिजिटल सिस्टम होता है ना, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होता है, उसका जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है ना, उस चीज को हम कहते हैं LOGIC GATES। बेसिकली इसे हम इलेक्ट्रॉनिक सर्किट कहते हैं। It is electronic circuit having one or more than input and only one output. मिसाल के तौर पर स्टूडेंट्स, आपने दो वैल्यूज हैं वन जीरो, इस पर आपने गेट लगाया और गेट, सही है। तो वन और जीरो को और गेट, गेट बेसिकली क्या है, लॉजिक सर्किट, वो एक सर्टेन ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। वन जीरो का आंसर क्या आना है आपके पास, वन आना है। तो बेसिकली वन का मतलब है सिग्नल मौजूद है और जीरो का मतलब है सिग्नल मौजूद नहीं है, लेकिन जो रिजल्टेंट में आपके पास आएगा सिग्नल मौजूद है। तो बेसिकली कौन सा ऑपरेशन किस गेट से पास होगा ये बेसिकली LOGIC GATE डिसाइड करता है, जिसमें आपके पास एक से ज्यादा इनपुट है। जैसे वन और जीरो आपके पास क्या है, इनपुट है ये, और ये क्या है आपके पास, आउटपुट है। तो based on these LOGIC GATES are named as AND gate, OR gate, NOT gate. अच्छा, इसमें बेसिकली दो तीन कैटेगरी होती है LOGIC GATES में। एक आपके पास होता है बेसिक गेट्स, एक आपके पास होते हैं बेसिक गेट्स, जिसमें आपके पास क्या आता है, एंड और नॉट, ये आपके पास आता है बेसिक गेट्स में। एक आपके पास होते हैं student universal gate. Universal gate, universal gate में आपके पास क्या आता है, नैन आता है, नॉर आता है, सही है, ये आपके पास यूनिवर्सल गेट है। और एक होता है आपके पास अर्थमेटिक गेट। अर्थमेटिक गेट में होता है आपके पास एक्स नॉर होता है आपके पास, ठीक है, एक्स और होता है, ये आपके पास होता है अर्थमेटिक। तो ये कैटेगरीज होती है बेसिकली LOGIC GATES की ना, सही है। लेकिन अभी हम सबसे पहले जो है वो एंड गेट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो basically AND gate is an electronic circuit that give the high output one only if all its inputs are high. A dot is used to show an AND operation, A dot B. This dot is sometimes omitted. बेटा बेसिकली देखो एंड गेट का मतलब होता है डॉट से शो किया जाता है एंड गेट को, और इसका मतलब ये होता है कि अगर आपने आउटपुट में वन लेकर आना है तो इसके सारे क्या होने चाहिए, वन होने चाहिए। सर क्या मतलब है आपका, देखें मैं आपको समझाता हूँ। मिसाल के तौर पे ये ए, ये वाला देखें, ये ए और बी ट्रुथ टेबल से समझा रहा हूं मैं आपको। ये ए और बी आपके पास इनपुट है, सही है। देखो ए में इनपुट जीरो है, मतलब ए में सिग्नल नहीं है और बी में सिग्नल नहीं है, तो रिजल्टेंट में भी सिग्नल नहीं होगा। इसी तरह ए में सिग्नल नहीं है, बी में सिग्नल है, तब भी रिजल्टेंट क्या होगा, जीरो होगा, सही है, ऐसा ही है ना। इसी तरह फिर ए में इनपुट है और बी में इनपुट नहीं है, तो सर इधर भी क्या होगा, जीरो होगा।
लेकिन अगर आपको इनपुट दोनों अगर आपने वन कर दिए, दोनों में सिग्नल आ रहा है, तब रिजल्टेंट में सिग्नल आएगा। तो ये किसकी खासियत है? ये एंड ऑपरेटर, एंड ऑपरेशन यानी एंड गेट की खासियत है कि एंड गेट से वही एंड गेट सिग्नल वही पॉजिटिव शो करेगा जिसमें दोनों में सिग्नल जो है वो मौजूद होंगे। जैसे अगर हम इसको सर्किट डायग्राम के थ्रू समझाएं, ये देख लें आप, ये इनपुट को शो कर रहा है, ये ए इनपुट है, ये बी इनपुट है। अगर दोनों इनपुट आपके पास आ रहे हैं, दोनों में सिग्नल मौजूद है, तभी रिजल्टेंट में भी सिग्नल आएगा। तो ये एंड गेट है आपके पास। इसी तरह एक होता है आपके पास और गेट। तो और गेट जो है वो प्लस से रिप्रेजेंट किया जाता है, और इसमें ये होता है कि the OR gate electronic circuit that gives the high output if one or more of its input are high. एक भी अगर इनपुट हाई हुआ, एक भी इनपुट हाई हुआ तो रिजल्टेंट में हाई आएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अगर दोनों जीरो है तो रिजल्टेंट जीरो, लेकिन अगर ये वाला देखें आपके पास हाई है तो रिजल्टेंट में भी हाई आएगा, सही है। तो ये आपके पास क्या है, बेसिकली और गेट कहलाता है, जिसकी डायग्राम आप यहाँ पे सर्किट डायग्राम देख सकते हैं। ठीक है, बहुत आसानी से इसकी सर्किट डायग्राम बन जाती है। ये आपके पास जो है वो और गेट बन जाता है। ये इस तरह लेफ्ट साइड पे इनपुट को शो करता है और ये बेसिकली किसको शो करता है बेटा, आउटपुट को शो करता है, सही है। इसी तरह एक होता है नॉट गेट। नॉट गेट को बच्चों आप इन्वर्टर के नाम से भी जानते हो, और नॉट गेट का मतलब होता है इन्वर्टेड, इनवर्स, मतलब ए गया जीरो तो यहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इस चीज को कहते हैं नॉट गेट यानी इन्वर्टर कहते हैं। तो ये जो मैंने आपको तीनों गेट्स पढ़ाए ना, ये बेसिकली आपके पास बेसिक गेट्स कहलाते हैं। इसी तरह अब आ जाए जरा यूनिवर्सल गेट पे। तो पहला आपके पास है नैंड गेट। नैंड गेट का मतलब है नॉट एंड। इसका मतलब क्या है, देखिए मैं आपको समझाता हूं। पहले तो आप डायग्राम समझ लें, सर्किट डायग्राम समझ लें। This is a not AND gate which is equal to an AND gate followed by not gate. AND gate को अगर आप नॉट गेट से गुजार देंगे तो ये क्या बन जाएगा, नैंड गेट बन जाएगा। The output of all NAND gates are high if any of the inputs are low. ये टोटली अपोजिट होगा किसका, एंड गेट का, टोटली अपोजिट, सही है। पहले डायग्राम समझ लें कि ए का सिग्नल गया, इनपुट गया, बी का सिग्नल गया, और यहां से ये देखो ये जो सर्कल आपको शो कर रहा है ये बेसिकली इन्वर्जन को शो कर रहा है, ये नॉट गेट को शो कर रहा है, सही है। अच्छा, अब ट्रुथ टेबल देख लो। ट्रुथ टेबल में ये जीरो और जीरो दोनों में सिग्नल नहीं है। जीरो इंटू जीरो आंसर क्या होना चाहिए, जीरो, लेकिन क्योंकि ये नैंड है तो इसीलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, सही है। जैसे देखो ना मेरी बात सुनो, जीरो इंटू जीरो जीरो होना चाहिए, लेकिन ये एंड गेट में होता है, लेकिन यहाँ पे नैंड का मतलब होता है जो आउटपुट आ रहा है ना उसका इन्वर्ट किया जाए। जैसे जीरो इंटू वन जीरो होता है, लेकिन फिर भी आंसर क्या आ रहा है, वन आ रहा है। वन इंटू जीरो आंसर जीरो होता है, लेकिन आंसर क्या आ रहा है, वन, क्योंकि ये इन्वर्ट हुआ हुआ है ना। और वन इंटू वन आंसर क्या आता है, वन, लेकिन ये क्या हुआ हुआ है, जीरो हुआ हुआ है, सही है। तो याद रखिएगा एंड गेट ये बेसिकली ये एंड है, यानी ए डॉट बी सिर्फ एंड है, लेकिन इसको अगर हमें नॉट के गेट से गुजारना है तो आंसर बिल्कुल टोटली क्या होगा, अपोजिट होगा।
इसी तरह नॉर गेट का मतलब क्या है? नॉट और, और गेट का अपोजिट, और गेट का अपोजिट मतलब ये देखें ना आप, इसका टेबल ऐसे बनाएंगे आप, ये देखें मेरी बात समझें, ये आपने टेबल बनाया इसका इस तरह, ये आपने टेबल बना दी। अब पहले तो ए प्लस बी अगर कर दोगे तो ये हो जाएगा जीरो वन वन वन, लेकिन ए प्लस बी थोड़ी चाहिए आपको, तो ए प्लस बी के ऊपर नॉट चाहिए, है ना। तो क्या लिखा हुआ, this is not or gate which is equal to an or gate followed by not gate. और के गेट को, ये और गेट है, इसको किससे गुजार दिया, नॉट से गुजार दिया, ये हो जाएगा ए प्लस बी। अब इसका आंसर देखो, यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे वन होना चाहिए, यहाँ पे वन है तो जीरो, यहाँ पे वन है तो जीरो, यहाँ पे वन है तो जीरो, मतलब ये दोनों टोटली एक दूसरे के क्या हो जाएंगे, अपोजिट हो जाएंगे, सही है। तो ये बेसिकली आपके यूनिवर्सल गेट में आता है, नॉर गेट और नैन गेट, ये आपका किस में आता है स्टूडेंट्स, यूनिवर्सल गेट्स में आता है। तो उम्मीद है स्टूडेंट टॉपिक समझ आ चुका होगा। अब जो है स्टूडेंट वो हम एमसीक्यूज की तरफ मूव करते हैं। तो स्टूडेंट एमसीक्यूज नंबर वन आपके पास क्या लिखा हुआ है, to calculate perform calculations and store data computer user dash number system. तो अगर हम कैलकुलेट करें किसी भी ऑपरेशन को COMPUTER सिस्टम में या कोई भी डेटा स्टोर करें अपने डिजिटल डिवाइसेस में, तो उसके लिए कौन सा नंबर सिस्टम यूज किया जाता है? तो ऑप्शन ए है बाइनरी, ऑप्शन बी है हेक्सा, ऑप्शन सी ऑक्टल, ऑप्शन डी है नन। तो बेटा वो बाइनरी नंबर सिस्टम होता है जिसके थ्रू जो है वो हम अपना डेटा जो है वो COMPUTER सिस्टम में क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। एमसीक्यू नंबर टू कह रहे हैं today mostly use coding system is dash. हम लोग आजकल के दौर में जो स्टूडेंट कौन सी कोडिंग सिस्टम को ज्यादा यूज करते हैं, तो बेसिकली वो करते हैं हम आस्की कोड्स को, ठीक है। देखो हमारे पास आस्की कोड जो है ना वो हमारे पास तमाम पर्सनल कंप्यूटर्स में यूज किया जाता है। कहाँ यूज किया जाता है? पर्सनल कंप्यूटर्स में। और एब्सडिक जो है वो ज्यादातर मेन फ्रेम जैसे सर्वर बेस्ड सिस्टम के लिए यूज किया जाता है, तो इसीलिए इसका राइट ऑप्शन जो है वो आस्की कोड है। Dash are the basic building blocks of any digital system. कौन सा है स्टूडेंट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है किसी भी डिजिटल सिस्टम का? तो वो बेसिकली आपके पास क्या है स्टूडेंट्स, LOGIC GATES है। The universal gate is dash. Student मैंने अभी आपको पढ़ाया था कि हमारे पास जो LOGIC GATES होते हैं उसकी डिफरेंट कैटेगरीज होती है। एक होते हैं बेसिक गेट्स, एक होते हैं यूनिवर्सल गेट, एक होते हैं अर्थमेटिक गेट्स। तो बेटा यूनिवर्सल गेट इसमें से कौन सा नजर आ रहा है आपको? देखिए यूनिवर्सल गेट बेसिकली आपके पास इसमें नैन गेट है। एंड और और जो है वो क्या है, बेसिक की कैटेगरी में आते हैं। किसकी कैटेगरी में आते हैं? बेसिक की कैटेगरी में आते हैं। इसी तरह a dash is used to show the or operation. इसमें से कौन सा ऑप्शन आपको ऐसा लग रहा है जो और ऑपरेशन, और ऑपरेशन का मतलब आपको पता होता है प्लस की बात हो रही होती है, तो बेटा और ऑपरेशन बेसिकली ऑप्शन बी को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरह कह रहे हैं in or gate only dash condition will be true. जब आप और गेट बनाते हो, और गेट के सर्किट डायग्राम मिसाल के तौर पर स्टूडेंट अगर आप बनाओ एक और गेट बनाया लेट सपोज आपने, तो ये ए इनपुट है, ये बी इनपुट है, सही है, और ये आपके पास हो जाएगा और, तो ये हो गया ए प्लस बी। लेकिन आपको ये देखना है कि और गेट के लिए कितनी कंडीशन का ट्रू होना चाहिए। तो याद रखिएगा और गेट मिसाल के तौर पे यहाँ पे सिग्नल है, यहाँ पे सिग्नल नहीं है, यहाँ पे सिग्नल है और यहाँ पे सिग्नल क्या है, नहीं है, तो ये वन है और ये क्या है, जीरो, तो बेटा रिजल्टेंट भी क्या आएगा, वन आएगा। तो इसीलिए बेटा और गेट के लिए सिर्फ एक कंडीशन का ट्रू होना भी क्या है स्टूडेंट्स, बहुत है आपके लिए। एमसीक्यूज नंबर सेवन में कह रहे हैं dash is used to show the not operation. बेटा नॉट ऑपरेशन जो है ना वो इन्वर्ट ऑपरेशन बेसिकली इस तरह होता है, जैसे अगर मैं लगा दूं ए प्लस बी, अगर इसको नॉट से गुजारना है तो मुझे ऊपर नॉट का ये वाला सिंबल लगाना होगा, जो कि यहाँ पे कहीं भी नजर नहीं आ रहा मुझे, तो इसीलिए बेटा इसका राइट ऑप्शन आपके पास क्या होगा, नन होगा। MCQs number eight, a dash is used to show the NAND operation. देखो नैंड ऑपरेशन क्या होता है, नॉट, नैंड का मतलब होता है नॉट एंड, नैंड का मतलब होता है नॉट एंड, मतलब एंड ये होता है, एंड तो ये होता है ना, इसके ऊपर अगर आप इन्वर्ट लगा दें तो ये क्या बन जाएगा, नैंड बन जाएगा। तो ये वाला तो कहीं भी मुझे नजर नहीं आ रहा, तो इसीलिए इसका आंसर भी आपके पास क्या होगा, डी यानी none. MCQ number nine, dash is used to show the nor, इसका भी यही होगा। नॉर का मतलब होता है नॉट और, ये होता है और आपके पास ना, अगर इसको नॉट से गुजार दूं तो ये सिंबल नहीं है यहाँ पे, इसलिए नन ऑप्शन होगा। The dash is inverter, not gate को बेसिकली हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, इन्वर्टर कहते हैं, ठीक है। इसके बाद आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन आंसर मौजूद है, कह रहे हैं what do you understand by data representation in computer. तो बच्चों ये हमने अभी अपने टॉपिक में ही पढ़ा, data representation in computer, it refers to the form in which data is stored, processed and transmitted. Digital devices such as computer, mobile, etcetera store data in digital formats that can be handled by electronic circuit. These circuit work on two logical binary states, zero off यानी false and one on या true. तो बेटा बेसिकली हमने ये करा कि हमारे COMPUTER सिस्टम में जितने भी प्रोसेस ट्रांसमिटेड या डेटा स्टोर करा जाता है वो डिजिटल फॉर्मेट्स पे किया जाता है, यानी जीरो और वन की बेस पे किया जाता है, ताकि इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी आसानी से हैंडल हो सके। इसी तरह कह रहे हैं what do you mean by logic gates. Logic gates जैसे कि मैंने आपको बताया, these are the building blocks of any digital system. कोई भी डिजिटल सिस्टम आप क्रिएट कर रहे हो उसके जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं वो बेसिकली LOGIC GATES कहलाते हैं, ठीक है। और इन्हीं लॉजिक्स की बुनियाद पे बेसिकली क्या होता है, इनपुट्स का आंसर जो है वो आउटपुट में कन्वर्ट होता है, ठीक है भाई। अब इसमें आपके पास कैटेगरीज होती हैं, BASIC LOGIC GATES में एंड और नॉट आता है, यूनिवर्सल में आपके पास नैंड और नॉर आता है। तो ये एंड गेट वही है जो डॉट के प्रोडक्ट से शो किया जाता है, ये इसका ट्रुथ टेबल है, ये इसकी सर्किट डायग्राम है जो कि मैंने अभी आपको लेक्चर में समझाई। और गेट में आपके पास जो है वो प्लस के सिंबल से रिप्रेजेंट होता है और इसमें एक भी कंडीशन अगर ट्रू हो जाए तो आंसर जो है वो रिजल्टेंट में ट्रू आता है। इसी तरह नॉट गेट जो है वो इनवर्स होता है, सही है। नॉट गेट क्या होता है, इनवर्स होता है, इन्वर्टर भी कहते हैं इसे। नॉट गेट को हम अक्सर एमसीक्यूज में आता है स्टूडेंट्स, इसे हम इन्वर्टर भी कहते हैं, इसमें अगर जीरो इनपुट डालोगे तो वन आएगा, वन इनपुट डालोगे तो क्या आएगा, जीरो आएगा। इसी तरह नैंड गेट, नैंड गेट का मतलब नॉट एंड, मतलब जो आंसर एंड का आ रहा है टोटली उसको अपोजिट कर दो आप, तो आपके पास क्या बन जाएगा बेटा, नैंड बन जाएगा। जैसे अगर ये देखो, ये एंड गेट बनाया है, इसको आपने इससे गुजार दिया, किससे, नॉट से गुजार दिया, तो ये क्या बन गया, ए डॉट बी के ऊपर एक बार लग गया, तो इस चीज को बोलेंगे नैंड गेट। इसी तरह नॉर गेट बेसिकली क्या होता है, नॉट और, यानी आपके पास और गेट मौजूद है, इसको आपने नॉट के गेट से गुजार दिया, तो इस चीज को आप बोलोगे नॉर गेट। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग स्टूडेंट, उम्मीद है आपको आज की क्लास का टॉपिक समझ आ चुका होगा। सो अल्लाह हाफिज टू एवरीवन, टेक केयर।